हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौतम और आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel study for examination में। दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Jharkhand High Court exam 2018 के संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट एवं हाई कोर्ट से जुड़े प्रश्न होंगे। दोस्तों आशा करते हैं कि परीक्षा में आपको ये सहायक जरूर होगी। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first chief justice of India? Bharat का पहला मुख्य न्यायाधीश कौन था? तो दोस्तों चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है मेहर चंद महाजन, बी है एच जे कन्या, सी है why we Chandrachud and D है एच एल दत्तू। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपका B, H J Kania. H J Kania जो है दोस्तों भारत का पहला मुख्य न्यायाधीश थे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was first controller and auditor general of India, मतलब सी ए जी। दोस्तों भारत के पहले नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कौन थे? चलिए दोस्तों ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है भी नरहरि राव, बी है ए के चंदा, सी है ए के रॉय एंड डी है एस रंगनाथन। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए, वी नरहरि राव। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, who appoints the controller and auditor general of India, मतलब केग, मतलब भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक केग की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों जाहिर सी बात है ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो दोस्तों ए है प्राइम मिनिस्टर, बी है प्रेसिडेंट, सी है होम मिनिस्टर एंड डी है वाइस प्रेसिडेंट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी, प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट इनका नियुक्ति करता है, करते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has lengthiest constitution in the world, मतलब दुनिया में सबसे बड़ा संविधान किस देश में है? ओके तो दोस्तों चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है यूनाइटेड स्टेट्स, बी है इंडिया, सी है चाइना एंड डी है रसिया। दोस्तों ये बहुत ही आसान सवाल है, ये सबको जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा संविधान हमारे देश में है, इंडिया में। इसका आंसर बी होगा इंडिया। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the date of adoption of the constitution, मतलब दोस्तों संविधान को अपनाने की तारीख क्या है? ओके तो दोस्तों देखते हैं हम लोग ऑप्शन दिया हुआ है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ, मतलब twenty six November nineteen forty nine, और बी है फिफ्थ अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन, सी है तीस जनवरी उन्नीस सौ पचास एंड डी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी सिक्स नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, इसका राइट आंसर होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है which articles in the constitution grants us the right to equality. मतलब दोस्तों संविधान में कौन सा अनुच्छेद हमें समानता का अधिकार देते हैं? तो चलिए दोस्तों इसका आंसर देखते हैं। ऑप्शन है ए आर्टिकल चौदह से अठारह, बी है आर्टिकल तेईस से चौबीस, सी है आर्टिकल थर्टी टू एंड डी है आर्टिकल तीन सौ तियालीस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा A article fourteen to eighteen. Okay चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है which articles in the constitution grants us right to freedom. मतलब दोस्तों संविधान में कौन से अनुच्छेद हमें स्वतंत्रता का अधिकार देते हैं? तो चलिए दोस्तों ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन ए है आर्टिकल नाइनटीन टू ट्वेंटी टू, बी है आर्टिकल फोर्टीन टू एटीन, सी है आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट एंड डी है आर्टिकल ट्वेंटी थ्री टू ट्वेंटी फोर। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा A nineteen to twenty two. Okay चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है which constitutional amendment added the part of fundamental duties to the constitution. मतलब दोस्तों किस संवैधानिक संशोधन ने संविधान में मौलिक कर्तव्यों का हिस्सा जोड़ा है? दोस्तों इससे बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जितने भी हमारे देश में एग्जाम होते हैं सारे Examination में इससे जो है एक न एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है फोर्टी टू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, मतलब जो है बयालीसवां संविधान संशोधन। उसके बाद है दोस्तों forty four constitutional amendment, okay sixty two constitutional amendment, okay फिर है फोर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ओके तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए फोर्टी टू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, मतलब बयालीसवां संशोधन में ही जो है ये मौलिक कर्तव्यों का हिस्सा जोड़ा गया था, इसका ये राइट आंसर है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। दोस्तों आगे है how many high courts are there in the country. मतलब दोस्तों देश में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो दोस्तों चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है एक सौ पाँच, बी है चौबीस, सी है छिहत्तर एंड डी है एटी टू। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी। हमारे देश में कुल चौबीस हाई कोर्ट्स है अभी वर्तमान में। ठीक है दोस्तों, इससे पहले इक्कीस थे और बाद में फिर तीन जोड़ा गया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है Which article in the constitution empower the high court with the power of writ jurisdiction. Okay, तो दोस्तों इसका ये क्वेश्चन है, संविधान में कौन सा अनुच्छेद उच्च न्यायालय को अधिकार क्षेत्राधिकार की शक्ति के साथ अधिकार देता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, ऑप्शन दिया हुआ है आर्टिकल 226, आर्टिकल 47, आर्टिकल 326, आर्टिकल 333। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए, आर्टिकल 226। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, presently there are how many district court in India, मतलब वर्तमान में भारत में कितने जिला न्यायालय है। तो दोस्तों चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है 400, ऑप्शन बी है 500, सी है 600 एंड डी है 700। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी। अभी वर्तमान में हमारे देश में 600 डिस्ट्रिक्ट जज हैं, मतलब जिला अदालतें हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state of India has the highest district courts, मतलब दोस्तों भारत के किस राज्य में सबसे अधिक जिला अदालतें हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो दोस्तों स्वाभाविक स्वाभाविक बात है कि हमारे जो देश है उसमें सबसे बड़ा जो स्टेट है वो यूपी है, तो यूपी इसका सही आंसर होना चाहिए ए, इसीलिए मैं पहले ही ये बता दिया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the meaning of the word veto. दोस्तों वर्ड वीटो, ये वर्ड वीटो जो है ये आप लोग हमेशा कहीं ना कहीं सुने होंगे अखबारों में, न्यूज़ चैनलों में कि वीटो। तो दोस्तों वीटो शब्द का अर्थ क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ये वीटो शब्द। ओके, तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि वीटो शब्द का मतलब क्या होता है। दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ ए देखते हैं, ए है फॉरवर्ड मतलब रोकना, बी है सपोर्ट समर्थन, सी है डबल मतलब दोहरा एंड डिसाइड निर्णय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए फॉरवर्ड। ठीक है, वीटो मतलब होता है रोकना, जो वीटो लगा देता दिया जाता है किसी भी आ, मतलब अपील में या किसी भी चीज़ में। ठीक है, इसके बारे में हम लोग न्यूज़ चैनलों में, अखबारों में कई बार जो है देखे होंगे, पढ़े होंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the minimum age for the eligibility to be a presidential candidate, मतलब दोस्तों राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार होने की योग्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों, न्यूनतम आयु पूछ रहा है कि क्या है। ओके, तो चलिए दोस्तों ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है थर्टी, बी है ट्वेंटी एट, सी है एटीन, डी है थर्टी फाइव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डी, थर्टी फाइव एज होना चाहिए दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is regarded as the head of the Indian state. दोस्तों भारतीय राज्य के मुखिया के रूप में किसे माना जाता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो दोस्तों चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है प्राइम मिनिस्टर, बी है प्रेसिडेंट, सी है chief justice of India and D है नन ऑफ this. तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी, प्रेसिडेंट। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which was the first Indian state to establish the institution of Lokayukta? दोस्तों लोकायुक्त संस्थान स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा था, ये क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है Bihar, बी है उत्तर प्रदेश, सी है महाराष्ट्र एंड डी है आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ही एक ऐसा राज्य है जो पहला राज्य है भारत का जो लोकायुक्त ये लागू किया हुआ है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संस्थान जो स्थापित किया हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है who appoints the Lokayukta and Up Lokayukta. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है who appoints the Lokayukta and Up Lokayukta. Lokayukta और उप लोकायुक्त की नियुक्ति कौन करता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे ए है गवर्नर, बी है chief justice of India, C है speaker of Lok Sabha and D है जज ऑफ हाई कोर्ट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए, गवर्नर। गवर्नर जो है इनकी नियुक्ति करता है। ठीक दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है when did the Lokpal and Lokayukta act 2013 come into force. दोस्तों लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 मतलब 2013 कब लागू हुआ? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ ए है दिसंबर 2012, बी है जनवरी 2013, सी है फरवरी 2013 एंड डी है मार्च 2014। तो दोस्तों 2012 तो होगा नहीं क्योंकि ये 2013 एक्ट है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा जनवरी 2013। जनवरी 2013 दोस्तों इसका राइट आंसर होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the three words were added later in the preamble. मतलब प्रस्तावना में कौन से तीन शब्द जोड़े गए हैं, मतलब जोड़े गए हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो दोस्तों ये ऑप्शन ए है socialist republic and justice, B है secular socialist and integrity, C है justice liberty and equality and D है सॉवरेन फ्रेटर्निटी एंड पॉलिटिकल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपका B, secular socialist and integrity. दोस्तों सेकुलर मतलब हो गया आपका धर्मनिरपेक्ष, सोशलिस्ट मतलब हो गया सामाजिक समाजवादी और इंटीग्रिटी मतलब हो गया अखंडता। ओके, तो दोस्तों मैंने इसका PDF अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों जो भी इस चैनल में नए हैं अभी वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल के बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जितने भी लेटेस्ट अपडेट रहेंगे वो आप तक तुरंत पहुँचेगी। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।